नमस्कार दोस्तों, आज हम सूरे नमस्कार के बारे में जानेगे। बारा स्थितियों में से प्रतेक स्थिति के स्थाथ, एक मंत्र भी चुड़ा है। यदि आप चाहें, तो इन मंत्रों का भी जाब साथ में कर सकते हैं। प्रतेकाल सूरे उदे के समय इसे करना श्रीष्ठ माना गया है। तो आएए देखें कि सूरे नमस्कार की उन बारा स्थितियों को किस तरह किया जाता है। सबसे पहले सीधे खड़े होकर दोनों पैरों के पंजो को मिलाएं। दोनों हाथों को जोड़ कर प्रात्ना की मुद्रा में रखें। अपने पूरे शरीर को धीला छोड़ दे। इस दौरान श्वास करिया समानने रहेगी। इस स्थिति में आप ओम मित्राय नमह का उचारन करें। दूसरी स्थिति हस्त ताना सन। लंबी गहरी सांस अंदर भरते हुए पीछे की और जुकें। दोनों हाथों को सिर्क के उपर उठाएं। इस वक्त आप विशुद्धी चक्र पर ध्यान लगाते हुए ओम रवय नमह मंत्र का उचारन करें। दूसरी स्थिति पाधस्तान आसन। गहरी सांस बाहर छोड़ते हुए सामने की और जुकें। दोनों हाथों को जमीन या पैरों की उबलियों से स्पर्श करने का प्रियत्न करें। और पैरों को सीधा रखें। पेट को अंदर की तरफ सिकोडें। इस वक्त आप अपना ध्यान स्वाधिश्टान चक्र पर रखें। और ओम सूर्य नमह का उचारन करें। चौथी स्थिति अश्वसंचालानासन अंदर सांस लेते हुए बाएं पैर को जितना संभव हो सकें पीछे फैलाएं। अपने दाएं पैर को मोड़िये लेकिन पंचा अपने स्थान पर ही रहें। दोनों हाथ अपने स्थान पर सीधा रखें। शरीर का पूरा भार दोनों हाथों बाएं पैर के पंचे, बाएं घुटने वाले दाएं पैर की उलियों पर रहेगा। अंतिम स्थिती में सिर्फ पीछे को उठाएं। कमर को धनोशाकार बनाते हुए द्रिष्टी उपर की तरफ रखें। अपना ध्यान आग्या चक्र पर रखते हुए ओम भानवे नमा का उच्चारण करी। पाँच्वी स्थिती परवतासन। सास बाहर छोडते हुए दाएं पैर को पाएं पैर के पास रखिये। अपने नितम्बों को उपर की और उठाएं और सिर को दोनों हाथों के बीच में लाएं। कोशिश करें कि आपकी पैर पास रखिये।